बीसीजीए ट्राइल्स के दौरान आपके उपर लग सकता है दो साल तक का बैयन तो क्या है मामला कौन सी जीज़े आपको ध्यान में रखनी होगी ट्राइल्स यह समय लेट्स फाइंड आउट तो यार जैसे कि आपको सबका मालू है कि बहुत सारे श्टेट में चल रहे हैं बिसीज़े के ट्राइल्स और बहुत सारे लोग यहां पर पाटिसिपेट करने की कोशिश कर रहे हैं और यहां पर बता दू अच्छी बात है दोस्तों बट यहां पर जो जुगाड होता है ना इसमें फस्त है दोस्तों क्या होता है कि बहुत सारे लोग अगर मानके चलो कि अगर अंडर 16 के ट्राइल्स चल रहे हो उनकी एज जो वह 16 के ऊपर है और 17 से 18 है मानके चलो पर उनको ट्रैस देने के लिए बिलकुल भी जगन है यह अंडर 16 के लिए वह क्या करते हैं दोस्त आपके हड्यों के बिलकुल भी परखा जाता है यहां पर बोंटेस वगरा होता है तो यहां पर आप पकड़े जा सकते हो डेफिनेटली और यहां पर आपको अभी दिमाग में आ रहा होगा कि मतलब क्या होगा इतने कुछ नहीं होगा इसमें आप बहुत सारे लोग करते है क्योंकि कही ना कही वो पकड़े जाते और यहां पर बात किजा है पॉलिटिक्स या फिर करप्शन की तो यहां पर बहुत चलता है तो जैक लगा के भी बहुत सारे लोग आगे बड़ते तो वो कुछ समय के लिए बड़ते उसके बाद में एक समय ऐसा आता है कि उनको और यहां पर आगर आप पकड़े गए ट्राइस के दोरा ने फिर मेडिकल टेज जो होती है इसमें अगर आप पकड़े गए कि यानि कि मांगे जलो कि आप अगर अगर अंडर 16 के ट्राइस दे रहे हो यह दोक्यमेंट भी आपने बना लिए यह मेरी एज 14 है 15 है ऐसे करके और यहां पर आपकी एज अगर पता चल गई कि 17 और 16 के ऊपर है तो आपके क्रिकेटिंग करियर के ऊपर दो साल का बैन लग सकता है दोस्तों तो बेफिनिटली यह निकाल लो बिल्कुल भी कि जुगाड करना है या फिर जैक लगाना है या फिर एज थोड़ी सी बिल्कुल भ के ऊपर ही फोकस करो determination के साथ लगे रहो डेडिकेशन दिखाओ तो बिल्कुल भी एकना एक दिन आप बिल्कुल भी आगे बढ़ जाओगे जुगाड टेंग पर आपको सैटिस्फेक्शन जरूर देगा कि कम महनत में आपको फटक से आप आगे जा सकते हो बट लॉंग टम करके वेल आइकोन को प्रेस करना ना बूलना जिससे कि आपको नोटिविशन मिलती रहेगी जब मैं इसे वीडियो आपके समय रहाता हूं तब और तब तक के लिए मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में एक और ब्रेट के साथ बाए-बाए